नमस्कार, Jasbir Creations चैनल पे आप सब बहनों का स्वागत है। आज हम आपके लिए एक और सुंदर सा बॉर्डर और साथ में Button Patti लेके आए हैं। इससे पहले हमने एक और डिज़ाइन, बॉर्डर का डिज़ाइन और साथ विद Button, Button Patti बनाई थी, वो हमारे व्यूअर्स ने बहुत लाइक की है। तो जब वो वाली वीडियो हमारी, हमारे एक व्यूअर्स ने देखी, अफजान कुरैशी, उन्होंने हमें कमेंट्स करके कहा कि भाई मैम आप ना IchakDana Border और विद Button Patti बनाएं। तो हम तो दानेदार बॉर्डर बोल देते थे, लेकिन ईचक दाना बहुत अच्छा लगा कि हम इस बॉर्डर का नाम ही ईचक दाना रख देंगे। अब ये उन्हीं की फरमाइश पर हम Button Patti और ये बॉर्डर IchakDana Border लेके आए हैं। इसको बनाना बहुत आसान है फ्रेंड्स, इसको किसी भी कलर में डालिए, ये बनकर लगता ही बहुत सुंदर है। और साथ में Button Patti बनाइए, बॉर्डर बनाइए। बाजुओं का बॉर्डर भी आप ऐसा ही बना सकते हैं और पूरी कार्डिगन की जो पट्टी है वो बना सकते हैं। और बैक साइड से ये बिल्कुल सिंपल है, लेकिन बॉर्डर बैक साइड से भी बनेगा डिज़ाइन के तौर पे। और बीच में आप कोई भी जो ये प्लेन हमने छोड़ा है ना, जहां आप कोई भी डिज़ाइन डाल सकते हैं छोटा-छोटा। इससे पहले भी हमने एक वीडियो अपलोड की है, उसमें एक हमने छोटा-छोटा डिज़ाइन बनाया है, वो भी रेडीमेड लुक देता है। वो डिज़ाइन भी इसी कलर में, अ, बना सकते हैं। Ninety nine, two hundred ninety nine design number है वो, तो वो आप इस पे बना सकते हैं, रेडीमेड लुक देगा। और इस IchakDana Border को कैसे बनाना है वो हम आपके साथ शेयर करेंगे। जे हमने बारह फंदों की Button Patti बनाई है और जे हमने बॉर्डर बुना है। बॉर्डर आप इससे और ज़्यादा भी बुन सकते हैं और Button Patti के फंदे जितने आप चाहें, जितनी इसकी लेंथ है ना, ये वाली जो विड्थ है, इतनी आप इधर लेंथ रख सकते हैं बॉर्डर की। तो इसको कैसे बनाना है वो हम आपके साथ शेयर करेंगे। तो इसके लिए फ्रेंड्स हमने क्या करना है, हमने ये सिंपल फंदे डाले हैं, ये राइट साइड है, सिंपल फंदे डाले थे हमने और रॉन्ग साइड हमने बना ली थी। अब ये राइट साइड है तो राइट साइड में हम क्या करेंगे, एक फंदा सीधा ही उतार लेंगे, थ्रेड अपनी तरफ और एक फंदा उल्टा, एक फंदा उल्टा, थ्रेड दूसरी तरफ, एक फंदा सीधा, एक उल्टा, एक सीधा, एक उल्टा। बस ऐसे जैसे बॉर्डर बनाते हैं ऐसे हमने पूरी सिलाई बनानी है। सीधा, उल्टा सीधा उल्टा सीधा उल्टा सीधा उल्टा सीधा, और लास्ट में हमने दो फंदे उल्टे बनाने हैं। मतलब लास्ट में हमने दो ही फंदे उल्टे बनाने हैं, स्टार्टिंग में भी दो उल्टे हैं। ये वैसे हमने चेन के लिए उतारा है, लेकिन इसके साथ में दूसरा फंदा उल्टा है, तो लास्ट में हमने दो उल्टे रखने हैं। बीच में आपने सीधा उल्टा सीधा उल्टा सीधा उल्टा बुनते जाना है। दो सिलाई का ही डिज़ाइन है। अब हम आते हैं रॉन्ग साइड पे। रॉन्ग साइड पे जिस डायरेक्शन में हमें फंदा दिखता है, अगर ये सीधा दिखता है तो हमने सीधा ही उतारना है। आगे हमने थ्रेड अपनी तरफ करके ये हमें फंदा सीधा दिख रहा है, इसको उल्टा बुनना है। जैसे हम उतारेंगे इसको उल्टा बुनेंगे, थ्रेड पीछे करेंगे, ये फंदा हमें उल्टा दिख रहा है इसको हम सीधा बुनेंगे। सीधा, सीधे पे ये सीधा है और इस पे उल्टा, थ्रेड दूसरी तरफ, उल्टा फंदा सीधा उल्टा सीधा उल्टा सीधा उल्टा सीधा उल्टा सीधा उल्टा सीधा। ये देखिए सीधा है तो जहाँ उल्टा, ये उल्टा है तो जहाँ सीधा। अब लास्ट में हमने उल्टा फंदा बुनना है तो हम दो उल्टे फंदे बुनेंगे। तो हम लास्ट में जब भी सिलाई लास्ट में आएंगे तो दो उल्टे ही फंदे बुनेंगे, इधर भी उधर भी। अब हम आते हैं नेक्स्ट टाइम में। बॉर्डर हमारा ये देखिए स्टार्ट हो गया है बनना, बस ऐसे ही बनाना है। एक बार और बताते हैं, सीधा फली वाला फंदा उतारें, क्योंकि हमने ये चेन बनानी है ना फ्रंट में तो अच्छी लगती है। तो हम सीधा जैसे ही उतारा, अपनी तरफ थ्रेड किया तो हमने उल्टा फंदा बुनना है। उल्टा बुना, थ्रेड पीछे किया, उल्टे पे अब सीधा फंदा आएगा, फिर सीधे पे उल्टा फंदा आएगा, फिर सीधा फंदा आएगा। जो उल्टा दिख रहा है तो सीधा आएगा, उल्टा सीधा, ये देखिए ऐसे बॉर्डर आएगा। फिर सीधे पे जो सीधा फंदा है इस पे उल्टा, थ्रेड उधर, सीधा उल्टा सीधा उल्टा, ऐसे हम पूरी सिलाई बना लेंगे। उल्टे पे सीधा, सीधे पे उल्टा। ये देखिए लास्ट में हम आए हैं तो ये फंदा उल्टे पे सीधा आया है, थ्रेड अपनी तरफ करेंगे और दो उल्टे फंदे बुनेंगे। ये ध्यान रखना है आपने, लास्ट में दो फंदे उल्टे आएंगे। जब हम दूसरी रॉन्ग साइड में जाएंगे तो फंदा हमें ये सीधा दिखेगा, तो हमने क्या करना है, सीधा फंदा एज it ऐसे ही उतार लेना है और अपनी तरफ थ्रेड करके इस फंदे को उल्टा बुनना है। फिर उल्टा फंदा है, इस पे हमने सीधा बुनना है, फिर उल्टा बुनना है, सीधा बुनना है, उल्टा, सीधा, उल्टा, सीधा, उल्टा, सीधा, सीधे पे उल्टा, उल्टे पे सीधा, सीधे पे उल्टा, उल्टे पे सीधा, फिर उल्टा, सीधा। और लास्ट में हमने दो हमेशा, चाहे इस, इस साइड आए चाहे उस साइड जाएं, दो उल्टे ही बुनने हैं। इससे ग्रेस आएगी डिज़ाइन की और डिज़ाइन बनकर बहुत ही प्यारा लगेगा। ये देखिए हमने ये बॉर्डर बनाया है ना, सीधे पे उल्टे पे सीधा, फिर उल्टा, फिर सीधा, ऐसे आपने बनाना है। तो हमें साइड में चेन बनती जाएगी। जब हम Button Patti रखेंगे, चाहे इस साइड रखें Button Patti, क्योंकि दूसरी अगर Button Patti बनाएंगे तो इस साइड आएगी, तो जे वाली साइड पे भी चेन आनी चाहिए, जैसे हमने बताया था कि दो उल्टे रखने हैं। और ये देखिए इस साइड भी चेन बननी स्टार्ट हो गई है। तो ऐसी चेन हमने जहाँ पे बनाई है, जब हमने ऐसा बॉर्डर बना लेना है, बॉर्डर की लेंथ आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। उसके बाद आपने बारह फंदों की Button Patti रखनी है, दो, चार, छः, आठ, दस और बारह। बारह फंदों की Button Patti रख के आगे आप कोई डिज़ाइन डाल सकते हैं। दो फंदे बिल्कुल सीधे रख कर कोई भी डिज़ाइन डालिए। तो इस पे भी हम बता देते हैं, हमने ये उल्टा फंदा ऐसे ही उतार लिया, आगे उल्टा फंदा बुना, फिर हमने सीधा फंदा बुना, सीधे पे उल्टा, उल्टे पे सीधा, उल्टा, सीधा, उल्टा, सीधा, उल्टा, सीधा। और Button Patti जहाँ ख़त्म होती है वहाँ उल्टा फंदा आ गया। हर बार जहाँ Button Patti ख़त्म होती है वहाँ उल्टा फंदा आता है। उसके बाद हम आगे के दो फंदे सीधे रख सकते हैं Button Patti के साथ, बाकी आप डिज़ाइन डाल सकते हैं। डिज़ाइन आप कोई भी डालिए जो आपको अच्छा लगे। तो ये देखिए ये उल्टा उल्टा फंदा आएगा। जब हम रॉन्ग साइड में आएंगे रॉन्ग साइड पे जब हम पूरी ये सिलाई उल्टी बुन लेंगे तो हम उल्टे बुनते बुनते जब सिलाई हमारी बारह फंदे रह जाएंगे तो उसके साथ भी ये देखिए उल्टा ही फंदा आएगा, उधर भी उल्टा आएगा Button Patti के साथ, इधर भी उल्टा आएगा। उल्टा आया फिर उल्टे पे, क्योंकि Button Patti स्टार्ट हो गई है, उल्टे पे सीधा। तो ऐसे आपने बनाना है। ये देखिए, तो इसकी ग्रेस कुछ अलग ही आएगी। तो अगर आपको ये अच्छा लगा हो तो अफजान कुरैशी जी आप बनाइए मैडम ऐसा ही IchakDana। हम इसका नाम ही IchakDana Border रखेंगे, तो आप हमारे चैनल पे इसको देख सकते हैं। Thank you, thank.